नमस्कार बहुत सोगत है आपका आप देख रहे हैं दा न्यूज आपके साथ मैं स्विश्टी मिश्रा देखे आपको मैं राजस्थान की सियासत किस तरीके से चल रही है वो आज पूरी बात मैं समझाने वाली हूँ और अशोग गहलोत ने क्या कहा है सचिन पाइलिट क्या करने वाले 11 जून को कहा जा रहा है कि 11 जून को अपनी नई पार्टी प्रगती शील कॉंग्रेस पार्टी का वो इलान कर सकते हैं हाला कि उनके करीबी सुत्र ये भी बता रहे हैं कि शायद से पाइलिट की जो रूप रेखा तैयार हुई है उसमें वो बदलाव कर रहे हैं आगामी विधान सभाचुना को देखते हुए और अपनी मांगों को देखते हुए बड़ी खबर में आपको बता दूँ ब्रेकिंग न्यूस सामने आ रही है ग्यारा जून को रजश पाइलिट की पुर्णेति थी पर हो सकता है कि सचन पाइलिट अपनी नई पार्टी का एलान ना करें क्योंकि वो अपने आने वाले आगामी आंदोलन का एलान कर सकते हैं पाइलिट को यह बात बताई और उसने भी मुझे याद दिलाई कि मैं उसे धाई साल से जानता हूं और जिस तरीके से अशोग गैलोत अच्छे खासे दिन से उन्हें जान रहा है ऐसे में अशोग गैलोत पर देखिए पीछे नहीं हट रहे हैं अपनी मांगो को लेकर वो पूरा करें आगे मैं आपको बता दूँ पेपर लिक मामले में सचिन पाइलट की मांग है कि वो उस आयोग को भंग करें लेकिन कहा जवारा है ऐसा भी कॉंग्रेस पार्टी कताई नहीं करने वाली है बड़ी खबर जहां पर सचिन पाइलट की कोई भी मांग कॉंग्रेस पार्टी पूरी नहीं कर रही है और यहीं वज़ा है कि सचिन पाइलट अभी कुछ दिन देख रहे हैं इंतिजार कर रहे हैं इस अपनी पाइलट की ताकत का एहसास दिलाते हैं और कहा जा रहा है कि यहीं आगे करने वाले हैं वो 15 माई को देखिए सचिन पाइलट ने महस कुछी घंटों में यह बात सामने आ रही है कि किस तरीके से सचिन पाइलट के एक आहवान पर दर्शकों महस 24 घंटे के अंदर बड़े विधायक 100-10000 सरपंच गाउं के प्रधान, प्रमुक, तीन मंत्री और कई विधायक के साथ हजारों की भीड आम सभा में पहुच यह कब हुआ था, यह 15 माई को हुआ था, 11 जून को भी कहा जा रहा है कि ऐसी तस्विर ही उभर कर सामने आ सकती है, क्योंकि अभी अपनी नहीं पाटी का आईलान कर भी सकते हैं, और नहीं भी कर सकते हैं, हाला कि जब मीडिया ने पाइलिट के करीबी सूद्रू से जानने क कोशिश की कि पाइलिट के मन में क्या चल रहा है, क्या उधर बुन चल रहा है, क्या वो सियासी जाल बिछार है अपने माइंड के अंदर, अपने मस्दिक्स के अंदर, कि वो बता नहीं पा रहे हैं, तो यही पता लगा है कि अभी वो अपनी पाटी का आईलान कर भी सकते ह मौके की नजाकत को देखते हुए सचिन पाइलेट बड़ा बदलाओ करते हुए नजर आएंगे अब मैं आपको बता दूँ कि कॉंग्रेस के वरिस्ट नेता केसी वेनु गुपाल ने क्या कह दिया है सचिन पाइलेट को लेकर देखे सचिन पाइलेट को लेकर उन्हेंने कहा था कि मुझे ऐसा नहीं लगता कि पाइलेट कुछ अलग करेंगे और अगर किसी नई पॉलिटिकल पार्टी का वो एलान करते हैं तो चुनाव आयोग के पास देखी ये प्रकिरिया आप समझ लिजे अब आप ही मुझे ये प्रकिरिया समझ कर बताईए कि क्या आपको लगता है कि सचिन पाइलेट नई पार्टी का एलान कर सकते हैं आपको आवेदन करने से पहले पार्टी से इस्तीफा देना पड़ेगा पार्टी को अलविदा कहना पड़ेगा तब आप आवेदन देंगे उसके बाद आवेदन के बाद नई पार्टी के रेजिस्ट्रेशन में तीन महीने से आठ महीने लग सकते हैं नई पार्टी के एल में नियम के अनुसार कहा जा रहा है कि अगर चुनाओ वहां पर है तो महज-5 महीं ने बाकी है, पाज से 6 महीं भी ठीक से नहीं है, जहां पर आचार सहीता लग जाने के बाद नई पार्टी का रेजिस्ट्रेशन नहीं होगा, यही नहीं पार्टी कि संगठन को खड़ा करना, कारे कारेणी बनाना प्रचार पसार करना, आर्थिक संसाथन जग्राना ये सब सब पाइलट के लिए मुश्किल कर सकती है, ये कहा है केसीवंणुगुपाल ने पाइलट के लिए, मत बदेखे केसी वेन्डू को पाल को लग रहा है कि सचिन पाइलेट अभी अपनी नई पार्टी का एलान नहीं कर सकते हैं तो यहां पे तो यह बाते साफ हो गई कि देखे एक तो पहले सचिन पाइलेट अभी नहीं करेंगे इसके साथ ही आपको बता दे अशोग गैलोत ने क्या कहा अशोग सचिन पाइलेट से सुला पर्मानेंट है यानि कि या तो वो सचिन पाइलेट को इगनोर करते वे यह बात कह रहे हैं कि देखे सुला करे चाहे ना करे हमें कोई मतलब नहीं है एक तो यह बात हो गई और एक यह बात इसमें सामने आ रही है कि कहीं ने कहीं सचिन पाइलेट अगर सुला नहीं करते हैं, तो मैं तो पार्टी में पर्मानेंट हूँ, सचिन पाइलेट का मुझे नहीं पता, सचिन पाइलेट के लिए लोग यहीं लिख रहे हैं, कि अगर वो नई पार्टी का एलान भी कर सकते हैं, तो उनकी पास विधायकों का समर्थन है, जो कि राजस कुपाल ने दोनों नेताओं के साथ बैठ कर चचा की मतलब मेरे साथ और सचिन पाइलिट के साथ आला कमान ने प्यार मोहबत से नेताओं को समझा दिया है यह सवाल व्यक्तिगत नहीं बलकि भारत का है कॉंग्रेस की जरुवत अभी भारत को रहे इनको लग रहा है अशोग सचिन पाइलिट थे तब से मैं उन्हें जान रहा हूं सचिन पाइलिट यानि कि उनसे काफी हद तक छोटे हैं और देखिए पाइलिट की में बात करूं तो यूवा नेता है चहेते हैं सबसे बड़ी बात ही चहेते हैं और यही वज़ा है कि उनका आतम विश्वास अभी बड़ता नजर आ रहा है और उनके एक आहवान पर जब गाओं के बड़े बड़े प्रधान जुट सकते हैं तो ऐसे में नई पाटी का एलान कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं आगे मैं आपको बता दूँ उन्होंने कहा कि मैंने पाइलिट को ये बात कही है पाइलि लिघ का मामला है हम आयोक को भंग नहीं कर सकते हैं ये एक समवधानिक प्रकुरिया है यानि की अशोक गहलोळ की बातों में यहां दो तर्फी बात समझ में आ रही है आपको बता दें दो तरफा बात इसलिए ना ही ये अशोग गैलोट सचिन पाइलेट की मांगों को पूरा कर रहे हैं और ना ही ये कह रहे हैं कि वो पार्टी से चले जाएं देखिए एक मजबूत बैठक दोनों के बीच में हो गई सुला वाली बैठक हुई अशोग गैलोट ने इसको दर किनार भी नहीं किया है कि मैंने सुला वाली बैठक की है ये सचिन पाइलेट ने सचिन पाइलेट मौकी की नजाकर देख रहे हैं अशोग गैलोट भी अपनी वरिस्टता का कहीं पर्चम लहराते नजर आ रहे हैं वरि कादूं की 25 सितंबर की विधायक बठक पर सीम गहलोत ने दुख जताया और कहा कि कॉंग्रेस अध्यक्ष सोन्या गांधी की ओर से दिया गया प्रस्ताव पारिज नहीं होना मेरे लिए कल्पना से बाहर करने की बात थी कल्पना से भी बाहर है ये बात तो मैं दुखी हूँ खेर देखें ये थी सचिन पाइलेट और अशोग गहलोत की कहानी लेकिन इसमें बहुत बड़ी बात सामने निकल करारी है कि अगर अशोग गहलोत जो कह रहे हैं और अगर सचिन पाइलेट ने नई पार्टी का एलान नहीं किया तो आगे वो कौन-कौन से आंदोलन का रु और इतना समय नहीं है पाइलेट की पास अब देखिए एक और मुश्किल खड़ी हो गई है अगर नई पार्टी का एलान करना है तो वो भी करना होगा और अगर नहीं तो जो आंदोलन का रुख देना चाह रहे हैं वो भी आंदोलन कैसा होगा देखिए हम पल-पल पर आप आपको अबडेट देवे नज़र आएंगे फिलाल आप सब इनतजार करें 11 जून का हम सब इनतजार करने है तो इनतजार किजए बने रहे हैं और मैं पल-पल का अबडेट सचिन पाहिलेट से जोड़ी हुई आपको देटी वे नज़र आएंगी फिलाल बताइए आपको य झाल झाल